नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के 40 लाख बच्चों को इसी महीने से मिलेगी पोशाक की राशि। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में नामांकित 40 लाख छात्र छात्राओं को वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए अगस्त महीने से ही पोशाक की राशि मिलेगी। बच्चों के बीच सितंबर तक राशि का वितरण कर दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने जिलों को 210 करोड़ रुपए राशि के साथ साथ गाइडलाइन भी जारी कर दी है। पहले से पाँचवीं तक के बच्चों को दो जोड़ी पोशाक, एक फुल स्वेटर व एक जोड़ा जूता मोजा के लिए छः सौ रुपये दिए जाएंगे, जबकि छठी से आठवीं के बच्चों को सात सौ साठ रुपये दिए जाएंगे। राशि बच्चों के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से जाएगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने जिलों को निर्देश दे दिया है कि पोशाक की राशि बच्चों के खाते में डीबीटी के माध्यम से दी जानी है। अगर स्वयं सहायता समूह निर्धारित समय पर पोशाक तैयार कर दे तो उससे भी लिया जा सकता है। चाईबासा में नक्सलियों और सुरक्षा बल के बीच मुठभेड़, सीआरपीएफ के दो जवानों को लगी गोली। पश्चिमी सिंहभूम जिला के कोल्हान जंगल के गोइलकेरा थाना अंतर्गत हाथीबुरु जंगल के आगे सोसोपी गांव के पास नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच सुबह मुठभेड़ हुई, जिसमें सीआरपीएफ साठ बटालियन के दो जवान घायल हो गए थे। इनमें से एक की मौत हो गई है। मुठभेड़ के बाद नक्सली पहाड़ों में बसे घने जंगल का फायदा उठाकर भाग खड़ा हुए, जबकि सुरक्षा बलों ने साथ ही घायल जवानों को जंगल से सुरक्षित तरीके से निकाल लिया है। घायल जवानों को हेलीकॉप्टर की मदद से Ranchi लाया गया और यहां के मेडिका अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। जानकारी के अनुसार एक जवान की मृत्यु हो गई। बलिदानी जवान का नाम सुशांत कुमार है, वह उड़ीसा के रहने वाले हैं। Jharkhand में पैंतीस हज़ार आठ सौ चौरानवे पदों पर होगी नियुक्ति परीक्षा। अगस्त से नवंबर महीने के बीच Jharkhand में बड़े पैमाने पर नियुक्ति परीक्षाएं आयोजित की जाएगी। Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने कुल पैंतीस हज़ार आठ सौ चौरानवे पदों पर नियुक्ति परीक्षा का कैलेंडर जारी किया है। सर्वाधिक नियुक्तियां सहायक आचार्य के पद पर होगी। हाल ही में जेएसएससी ने छब्बीस हज़ार एक सहायक आचार्य की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया था। जेएसएससी द्वारा जारी कैलेंडर के मुताबिक कुल बारह नियुक्ति परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी, जिनमें से छः सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड होगी, बाकी छः ओएमआर सीट पर ली जाएगी। Jharkhand में स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा भी आयोजित की जानी है। Jharkhand सरकार ने पीजीटी टीचर के लिए भी तीन हज़ार बीस पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। Jharkhand में नहीं थम रहा हाथियों का उत्पात। Jharkhand में हाथियों का उत्पात नहीं थम रहा है। कोल्हान प्रमंडल की बात हो या सिमडेगा, कोडरमा या लातेहार जिला का, सभी जगह हाथियों के उत्पात से ग्रामीण परेशान हैं। आए दिन हाथी किसी गांव में आकर न सिर्फ घरों को क्षतिग्रस्त पहुंचा रहे, बल्कि घर में रखे अनाज और खेतों में खड़ी फसलों को भी खाकर बर्बाद कर रहे हैं।
अब ग्रामीण भी हाथियों के उत्पात से डरे सहमे नजर आते हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र के छोटा महुल डीहा गांव में तेईस जंगली हाथियों के झुंड ने धावा बोला है। रात लगभग दस बजे झुंड काला पहाड़ हेदेबरू जंगल से निकलकर छोटा महुली डीहा गांव पहुंचा। हाथियों को देखकर लोग घरों से निकलकर टीना पीटने लगे हैं। प्रेम प्रकाश हुआ गिरफ्तार, तेरह पर ईडी ने कसा शिकंजा। Ranchi में जमीन घोटाला केस में ईडी ने शुक्रवार को चौदहवीं गिरफ्तारी के रूप में प्रेम प्रकाश को गिरफ्तार किया है। ईडी ने उसे कोर्ट में प्रस्तुत किया, वहां उससे पाँच दिनों तक पूछताछ के लिए अनुमति मिली है। यह वही प्रेम प्रकाश है जिसे नेताओं और नौकरशाहों का करीबी बताया जाता है। प्रेम प्रकाश को ईडी ने साहेबगंज में एक हजार करोड़ के अवैध पत्थर खनन में गत वर्ष 25 अगस्त को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। बता दें, Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में पिछले एक साल से बंद प्रेम प्रकाश के अलावा उसका खास सहयोगी कोलकाता का कारोबारी अमित अग्रवाल भी इसी मामले में जेल में बंद है। इसी मामले में ईडी ने समन कर आगामी चौदह अगस्त को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए भी बुलाया है। मॉर्निंग वॉक पर निकलने से पहले हो जाए सावधान। महिलाएं सावधान हो जाए। सुबह के वक्त कोई भी अनजान व्यक्ति रोक टोक करे तो दूरी बनाए रखे। ज़्यादा परेशानी होने पर तुरंत इसकी सूचना आसपास के लोगों को दे या पुलिस को बताए। सुबह छः बजे से लेकर आठ बजे तक इन दिनों शहर में ठग सक्रिय हैं। ये ठग बुजुर्ग महिलाओं को ही निशाना बना रहे हैं ताकि मामला बिगड़े तो भागने में आसानी रहे। ये पूजा पाठ के नाम पर महिलाओं को झांसा में ले रहे हैं, उनके जेवरात लेकर फरार हो जा रहे हैं। पुलिस के पास ऐसे ही कई मामले पहुंचे हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई है। सदर इलाके में गुरुवार की सुबह महिला सुलेचना अपने घर से टहलने के लिए निकली थी। रास्ते में दो ठग पहुंचे और कहा कि उस पर बहुत संकट आने वाला है, संकट दूर करना है तो कुछ पैसा या सोना दो। ठगों ने महिला से कहा कि सोने का कंगन या अंगूठी दो और इसके बदले दो हज़ार रुपये ले लो। शराब पीकर सड़क पर लुढ़क गई पत्नी, पति ने उतारा मौत के घाट। गुमला के विष्णुपुर प्रखंड के गुरदरी थाना क्षेत्र अंतर्गत सखुआ पानी गांव में बीते गुरुवार की शाम रमेश असुर ने शराब के नशे में अपनी पत्नी एतवरिया असुर की धारदार ब्लेड से गला रेत कर हत्या कर दी। जानकारी के अनुसार पति पत्नी अपने घर में शराब पी रहे थे। एतवारी अधिक शराब पीने लगी। इसके बाद दोनों में किसी बात को लेकर विवाद होने लगा। दोनों के बीच काफ़ी देर तक बहस होने के बाद पत्नी घर से बाहर निकली। उसने इतनी शराब पी रखी थी कि चलने के हालात तक में नहीं थी, वहीं सड़क पर लुढ़क गई। साहेबगंज के उधवा में लोगों की मौत पर हड़कंप, डेंगू की आशंका। Jharkhand के जिलों में डेंगू की स्थिति गंभीर होती जा रही है। शुक्रवार की सुबह उधवा के दो लोगों की मौत हो गई। दोनों की मौत डेंगू से होने की आशंका है। मृतकों में पचपन वर्षीय शमीम अख्तर व इक्कीस वर्षीय पिंकी खातून शामिल हैं। पिंकी खातून शमीम अख्तर की बहू थी। दोनों उधवा के रहने वाले थे। कहा जा रहा है कि विगत एक सप्ताह से दोनों डेंगू से पीड़ित थे।
स्थानीय स्तर पर अपना इलाज करा रहे थे। गुरुवार को स्थिति बिगड़ने पर उन्हें इलाज के लिए राजमहल अनुमंडल अस्पताल लाया गया, जहां से उन्हें रेफर कर दिया गया। वहां ले जाने के क्रम में रास्ते में ही उनकी मौत हो गई। जिस क्षेत्र के आदमी की मौत हुई है वहां डेंगू फैला हुआ है। इन दोनों के ब्लड का सैंपल लिया गया था, अब तक रिपोर्ट नहीं मिली है। बेकाबू कार ने सड़क पर मचाया तांडव। एक अनियंत्रित कार ने शुक्रवार की सुबह शहर की सड़कों पर तांडव मचाया। कई लोग उसकी चपेट में आने से घायल हो गए। जिरवाबाड़ी ओपी क्षेत्र के छोटी लोहंडा की प्रियंका कुमारी का सिर फट गया, उसका इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। वहीं पाकुड़ में पदस्थापित Jharkhand पुलिस के जवान बबलू दुबे भी कार की चपेट में आने से घायल हो गए। उनकी बाइक भी क्षतिग्रस्त हो गई। एक ऑटो भी उस कार से धक्का मारा। वहीं बाद में वाहन चला रहे किशोर को लोगों ने संत जेवियर स्कूल के सामने से पकड़ लिया। लोग उसके साथ मारपीट करने पर उतारू थे। जिरवाबाड़ी ओपी के सब इंस्पेक्टर प्रीतम रंजन ने उसे पकड़कर भीड़ से सुरक्षित निकाला। पुलिस मामले की जांच पड़ताल कर रही है। हावड़ा मुंबई मुख्य मार्ग पर यातायात ठप। दक्षिण पूर्व रेलवे के चक्रधरपुर रेल मंडल में रोजाना यात्री ट्रेन को रोककर मालगाड़ी को पास करने के कारण घंटों लोग परेशान रहते हैं। आक्रोशित यात्रियों ने अंततः शुक्रवार को ट्रेन रोककर हावड़ा मुंबई मुख्य मार्ग को जाम कर दिया। चक्रधरपुर रेल मंडल के यात्रियों के सब्र का बंध टूट गया और ट्रेन लेट होने पर रेल चक्का जाम कर दिया। इस कारण से हावड़ा मुंबई मुख्य मार्ग पर यातायात पूरी तरह से ठप है। जानकारी के अनुसार चक्रधरपुर रेल मंडल में रोजाना यात्री ट्रेन को रोककर मालगाड़ी को पास किया जाता है। इससे लगातार ट्रेनों की लेट लतीफ से परेशान रेल यात्रियों ने शुक्रवार को चक्रधरपुर रेल मंडल के बीरबांस में चक्रधरपुर टाटा मेमू पैसेंजर ट्रेन को रोककर रेल चक्का जाम कर दिया है। जेएमएम विधायक लोबिन ने रखा तीर धनुष वाला सुरक्षा गार्ड। Jharkhand में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने अपने लिए तीर धनुष वाला सुरक्षा गार्ड रखा है। लोबिन हेम्ब्रम बोरियो विधानसभा सीट से विधायक हैं और पिछले एक साल से हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। विधानसभा के हालिया मानसून सत्र के दौरान उन्होंने पत्थर माफिया से जान को खतरा बताते हुए सुरक्षा की भी मांग की थी। तब यह सूचना आई थी कि गृह मंत्रालय ने लोबिन हेम्ब्रम को एक श्रेणी की सुरक्षा दी है। इसी बीच अब तीर धनुष वाले सुरक्षा गार्ड के साथ विधानसभा में घूम रहे लोबिन हेम्ब्रम सुर्खियां बटोर रहे हैं। लोबिन हेम्ब्रम ने मानसून सत्र के दौरान सदन में विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो से भावुक होकर कहा था कि पत्थर माफिया से मेरी जान को खतरा है। Jharkhand के कई जिलों में शनिवार से मानसून होगा सक्रिय। पिछले 24 घंटे में राज्य में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हुई है। मौसम केंद्र रांची से मिली जानकारी के अनुसार Jharkhand में मानसून की गतिविधियां अभी कमजोर है। पिछले 24 घंटे में राज्य में कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हुई है, जबकि एक दो स्थानों पर भारी वर्षा भी दर्ज की गई। सबसे अधिक 708 एमएम बारिश जामताड़ा में दर्ज की गई। वहीं सबसे अधिक तापमान चौंतीस पॉइंट छः डिग्री गोड्डा का रहा, जबकि न्यूनतम तापमान तेईस पॉइंट छः डिग्री रांची में दर्ज किया गया। रांची मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार Jharkhand के उत्तर पूर्वी देवघर, धनबाद, गिरिडीह, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, साहेबगंज और पाकुड़ के कुछ स्थानों पर 15 अगस्त तक गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। वहीं वज्रपात की आशंका देखते हुए मौसम विभाग ने 15 अगस्त तक येलो अलर्ट भी जारी कर लोगों को सावधान किया है। विभाग ने लोगों से अपील की है कि वे इस मौसम में सुरक्षित स्थानों पर ही शरण लें। धन्यवाद।